नमस्कार साथियों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल TEJPAL JADIBUTI GYAN में। आज हम ये जो आपको पौधा दिखा रहे हैं, इसको हिंदी में सत्यानाशी या सियाल कांटा या फिर इसको उजर कांटा भी कहते हैं। इसको साथियों संस्कृत में कटुपर्णी और बंगाली में इसको स्वर्णक्षीरी कहा जाता है। ये आपको पूरे भारत में हर जगह देखने को मिल जाएगी, ख़ास तौर से जहाँ बंजर जगह होती है या जहाँ रेतीली जगह होती है, वहाँ भी ये सड़कों के किनारे आपको खूब आराम से देखने को मिलती है। इसके पूरे पेड़ पे पत्तों से लेकर इसकी डंडी तक पे हर जगह आपको कांटे नज़र आएंगे। ये दो प्रकार की होती है, एक तो ये आप जो देख रहे हैं पीले फूल वाला और एक दूसरा होता है जिसपे सफ़ेद रंग का फूल आता है, हल्का पीलापन लिए हुए। तो ये इसके जो फल अंदर देख रहे हैं, इस फल के ऊपर भी कांटे होते हैं और पकने के बाद इसमें सरसों की तरह बीज निकलते हैं, जो कि काले रंग के बिल्कुल देखने में सरसों की तरह ही होते हैं। और इसकी जो डंडी है, इस डंडी को अगर तोड़ेंगे तो इसमें पीले स्वर्ण रंग के, सोने के रंग का इसमें दूध निकलता है, इसीलिए इसको स्वर्णक्षीरी कहा जाता है। ये आप इसका फल देख रहे हैं, ये पकने के बाद अपने आप फट जाता है, फिर इसमें से जो बीज हैं गिर जाते हैं। ये सत्यानाशी नाम क्यों पड़ा इसके बारे में तो शायद मुझे नहीं पता, लेकिन ये ज़रूर है कि ये रोगों का जो चर्म रोग हैं उनका पूरी तरह से सत्यानाश करने में बहुत ही गुणकारी औषधि के रूप में ये बताई गई है। इसका मूल जो है मूत्रल है और इसके बीज विरेचक हैं और वामक हैं, कफ निस्सारक हैं, वेदना शामक हैं। पेट संबंधी विकारों में जैसे किसी के पेट में पानी भर जाता है, तब इसके आप पंचांग को ले लें और लाकर अच्छी तरह से कूट लें और कूटने के बाद में इसका स्वरस निकाल लें, यानी जो रस निकलेगा उसको आप एक से दो चम्मच लें और इस रस को तीन चार बार दिन में पिलाएं तो पेशाब बहुत ज़्यादा आती है और जिसकी वजह से जो सूजन होती है पेट की, पेट के अंदर पानी भरा हुआ होता है, वो ठीक होता है। इस सत्यानाशी की जड़ को आप छाया में सुखाकर चूर्ण बना लें और इसके एक ग्राम चूर्ण को थोड़े से जल के साथ गर्म करें और या फिर दूध के साथ गर्म करें तो श्वास या खांसी वालों को पिलाने से उनका जो रुका हुआ बलगम होता है वो बाहर निकलता है और श्वास खांसी में आराम मिलता है। या इस सत्यानाशी के पीले दूध को अगर हम बतासे में तीन चार बूंदे रख कर सुबह शाम देते हैं तब भी श्वास खांसी में बहुत आराम मिलता है। कैसा भी जख्म हो, छाले हो या फिर दाद खुजली या उपदंश जो सूजन रहती है या जो फोड़ा निकल रहा हो, उसमें इस सत्यानाशी के पंचांग को लें और उसको कूट कर उसका पीला रस निकाल लें या पीला दूध जो है उसको लगाएंगे तो पूरी तरह से छाले फोड़ा फुंसी ये ठीक होते हैं। इसके पंचांग के रस में थोड़ा सा अगर हम नमक डालकर सुबह शाम सेवन करते हैं तो जितने भी चर्म रोग हैं उनमें बहुत लाभ होता है। पंचांग का रस होगा वो पाँच से दस मिलीलीटर तक ही सेवन करना चाहिए और ये बहुत लाभकारी होता है। इसके पत्तों का रस दाद पर लगाने से बहुत जल्दी दाद ठीक होते हैं। कोई ऐसा फोड़ा है जो ना पक रहा हो और वो ठीक ना हो रहा हो, तब इसके दूध को उस पर लगाने से पुराना और बिगड़ा हुआ ये जो घाव है वो ठीक होता है। इसके बीज विषैले होते हैं, इनको खाने से आदमी की मृत्यु तक हो सकती है। तो इसके बीजों को केवल बाह्य इस्तेमाल में ले सकते हैं, अन्यथा इसके बीजों का सेवन बिल्कुल भी ना करें। उपयोग में इसके चूर्ण को एक से तीन ग्राम ले सकते हैं और इसके पीले दूध को पाँच से दस बूंद के तक ही ले सकते हैं और इसके स्वरस यानी पंचांग के रस को पाँच से दस मिलीलीटर तक ले सकते हैं अथवा अपने किसी नज़दीकी वैद्य या चिकित्सक की सलाह से इसका प्रयोग कर सकते हैं। साथियों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल TEJPAL JADIBUTI GYAN को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं ऐसे ही एक नई रोचक जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए अनुमति। नमस्कार।